नमस्कार दोस्तों आज है 9 जुलाई 2019 और 9 जुलाई 2019 से करेंट फर्स के जितने भी कुशन्स बनते हैं उनको हम लोग यहाँ पर डिसक्स करेंगे देखो बहुत बार एक्जाम में कुशन्स पुशा जाता है कि भारत की सीमा से जुड़े वे कितने देश हैं उन देशों का नाम बताईए या फिर option में आपसे पूछ लिया जाता है और बच्चों को बार बार ये चीज़े याद नहीं रहती हैं भूल जाते हैं तो देखो इसको लेकर एक ऐसी ट्रिक बताईए कि आप आप जिन्दगी में इस चीज़ को नहीं गूल सकते हैं आपको सिर्फ ये याद रखना है कि बचपन में MBA किया याद रखना बचपन में MBA किया सिर्फ इतना याद रखने से आप सभी देशों के नाम याद रख पहला कोशन है कि भारत के किस परोसी देश की सीमा पर operation सुदर्शन सुरू किया गया है तो लगो भारत का परोसी देश जिसका नाम है Pakistan जिस से भारत और Pakistan के बीच पे हमेशा कुछनख अंबन चलती रहती है तो यहाँ पर भारत ने जो पाकिस्तान की सीमा है उस पर एक कह सकते हो ऑपरेशन लॉंच किया है उस ऑपरेशन का नाम याद रखना फिर से बता दे रहा हूँ ऑपरेशन सुदरसन इसका नाम है एक बार अपने मन में रिवाइस कर लो खुद से कोश्चन पूछ कर देखो और खुद से उसका आंसर कि भारत और पाकिस्तान के बीच की जो सीमा है उसका क्या नाम है बारत और अफगानिस्तान और भारत और चाइना इन तीनों के बीच की जो सीमा है उनका नाम क्या है क्योंकि मैं कई बार आपको यह चीजें बता चुका हूँ आप देखो आगे चलते कुछ और समझते हैं यह जो को operation सुदर्शन का एक photo भी मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि border पर अभी शुरू किया गया है, इस operation को BSP के द्वारा शुरू किया गया है, यानि कि border security force जो होती है भारत की, जो कि भारत के border की सुरच्छा करती है, उसके द्वारा इसको शुरू किया गया है, अब य परोसी देस कौन-कौन से, कौन-कौन से देसों को यहाँ पर यह सीमा चूती है, तो अगर आपसे बोला जाए भारत के परोसी देसों का नाम बताओ, तो आप सबसे पहले दिमाग में आपका कहां चलेगा, आप सुचोगे, आरे हाँ, पाकिस्तान तो मुझे याद है, पाक परोसी से टेच करते हैं, लेकिन आप कोशन कहां पर गलत करके आते हो, पता है, आपसे इन च्छे के बारे में कोशन नहीं पूछा जाएगा, एक ऐसा देस है, जिसका सिर्फ और भारत का एक राज्य से जुड़ा हुआ है, बिल्कुल छोटा सा, वो यहाँ पर, यहाँ पर अफगानिस्तान से भी भारत जुड़ा हुआ है, अकसर हम लोग यहाँ पर मिस कर देते हैं, और अफगानिस्तान से ही कोशन बनता है, अफगानिस्तान एकलावता ऐसा देस है, जो कि भारत के किसी सिर्फ और सिर्फ एक राज्य से जुड़ा हुआ है, बाकि जितने भी दे चलते हैं तो आपको सिर्फ इतनी याद र Sophie औरकने अगर सभिए देशों का नाम याद रखपाएंगे जैसे की बजवा से मतलब चाइना पॉसके बाद में आगे चलते हैं MBA किया तो B, B से मतलब हुआ भूटान, A, A से मतलब हुआ अफगानिस्तान ठीक है इस तरीके से आप सातों देशों का नाम याद रख सकते हैं यहाँ पर एक चीज और आपको याद रखनी है कि यह जो करम मैंने बनाया है बच्पन में MBA किया यह उनक सबसे लंबी सीमा भारत और किस देश के बीच में है तो आप तुरंत याद करोगे कि सर ने कुछ बताया था बच्पन में MBA किया तो बच्पन में बाद से मतलब बांगला देश यानि कि बांगला देश से जो सीमा है हमारी भारत की वो सबसे जादा लंबी है फिर अगर पाकिस्तान के बीच में हैं तो इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हूँ इसके लाबा देखो एक और कोशन एक बार पूछा गया था कि भारत के कुल कितने राज्य हैं जो किसी पड़ोसी देश से जो हो रहे हैं तो ऐसे सत्रे राज्य है इसके लाब एक कोशन अफग के कौन-कौन से राज्य से जुड़ा हुआ है उसको लेकर भी मैंने ट्रिक बनाई है यानि कि इस भारत के जितने भी सात देशों से जुड़ा हुआ है सातों देश भारत की जितने भी राज्यों से जुड़े हुए हैं उन राज्यों को लेकर भी एक ट्रिक है लेकिन सारी ट्रिक अगर यहां पर बताऊंगा तो यह वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा इस बज़े से इसका PDF वीडियो के description से जरूर download कर लिना revision करने के लिए ठीक है सिर्फ मैं आपको दो तीन बताता हूँ जैसे कि पाकिस्तान अगर आपको याद करना है तो आपको सिर्फ याद रखना है पराग जंबू गया पराग जंबू गया यानि कि पास से दूसरे बच्चों से आगे लेकर जाएंगे क्योंकि सिंपल वाले कुशन तो सभी लोग कर लेंगे इसी तरीके से देखो म्यामार से जुड़े हैं उसके लिए मैंने ट्रिक बना रखी माई नेम मिया ठीक है इसी तरीके से और भी दे रखे हैं लेकिन ये साधी चीजें आप पीडिएफ डाउन्डोड करके रिवाइस कर लेना अगले कुशन में जाने से पहले एक जरूरी सूचना जिन लोगों ने हमारे चैनल से पिछले 6 महिने का यानि कि जनवरी से लेकर जून तक के मंतली करेंटरफर्स का पीडिएफ अभी तक परचेस नहीं किया है एक्जाम आने वाले हैं अगर आप एक्जाम क्वालिफाई करना चाते हैं पहले एटेम्ट में तो विश्वास मानिए हमारी पीडिएफ से बाहर 95% से ज़्यादा कोशन आपको एक्जाम में मिल जाएंगे और हमारी पीडिएफ से बाहर आपके कोशन नहीं जाएंगे आप इसे एक के दूसरे कोशन के उपर तो देखो डेली करेंट का दोसरा कोशन क्या बनता है कि हाल ही में किसे IBPS के डाइरेक्टर के रूप में चुना गया है तो IBPS जिसकी आप सभी लोग तयारी करते हो IBPS PO, IBPS RRB तो IBPS एक इंस्टेट्यूट है जो की recruitment करवाता है तो IBPS के नए जो डा IBPS का full form क्या होता है बहुत सारे बच्चे ऐसे वोते हैं जो इसका full form भी नहीं बताबाते हैं अगर आपको इसका full form पता है तो बिना Google की इसका full form टाइप कर दीजिए मैं देखना चाहता हूं कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको इनका नाम पता है तो IBPS के नए डारेक्टर बना गया है अगला प्रसंट चलते हैं अगले कुशन में करवाने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट आए एक एक वीडियो में अलग अलग जिए से इन्फॉर्मिशन जोड़ने में बहुत ज़्यादा मैनात लगती है सिर्फ और सिर्फ आपको एक सेकंड निकाल कर वीडिय किस देश ने जीत लिया है तो हाल ही में फीफा महिला विस्टो कप 2019 का जो खिताब है इसको अमेरिका ने जीत लिया है ऑप्शन यह यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा यहां पर आप देख सकते हैं इसका फोटो भी मैं आपको दिखा देता हूं अमेरिका ने फीफा विम बाहत दिनों से कोशन तो इसको एक काम करते है जल्दी से हम लुग फीफा से तुरह सें जितने वी को ने को रिवाईज कर लेते हैं पहलाकों क्या है कि अभी हाल ही में फीफा में भारत की रैंकिंग जारी गई थी तो भारत की उसमें रैंकिंग कौन्स है 101 वी ठीक है इसके लाबा भारत के एक व्यक्ति है जिनका नम है प्रफुल पटेल वो फीफा में कारेकारी परिसत के सदस की रूप में चुने जाने वाले पहले भारतिये बन गए हैं तो अगर आपसे पूछा जाए, फीफा में भारत का कोई, अगर सदेश से बना है, तो वो कौन बना है, तो प्रफुल पटेल उसका अंसर कर देना, चीजों को समस्ते चलना, याद करते हुए चलना, सिर्फ सुनने से आपको याद नहीं होगा, हर एक पॉइंट को, एक बार पॉइंट करके मेमराइज करते हुए, चलो, खुद से मन में इसको बोल कर देखो, भारत 2020 में अंडर 17 महिला फुटवल विस्वकप की मेजवानी करेगा, ये पॉइंट से याद रगना, एक्जामें आपसे पूछे जा सकते हैं, अगला प्रसने को बन सकता है, कि वर्स 2018 का बालकन एथलीट ऑफ द इयर प्रसकार की से दिया गया था, ये दिया गया था, लिवका मेड्रिक को दिसंबर 2018 में ये कोशन मैंने आपको करवाया था, अगर आपको नहीं आदे तो आप इसे फिर से रिवीजन कर लीजिए, अगला प्रसने, 21 यानि कि 2019 का 21 राष्ट्र राष्ट्र मंडल चैंपियन सीवाइस को भारत के राज उडिसा में और्गनाईस किया जाएगा, जिसको की उडिसा में 17 से 22 जुलाई को और्गनाईस किया जाएगा, और कुल मिलाकर 14 संगों से अलग-लग टीमें याँ पर पार्टिसिपेट करेंगे, चुकि बात यहाँ और उडिसा को लेकर हुई है, तो उडिसा के जो इस समय के CM है, उनका नाम है नवीन पतनायक, उडिसा के जो राजजिपाल है उनका नाम है गड़ेसी लाल, अभी देखो बहुत दिनों से निउस में देखा रहा था कि मेघाले में अवैद खनन चल रहा है, आपने भी निखाले सरकार पर सरवुची नियाला ने 100 करोन रुपए, 100 करोर्स, 100 करोन रुपए का अभी जुर्माना लगाया है, क्योंकि वहाँ पर अवैद खनन का काम चल रहा था, यहाँ पर आप फोटो भी देख सकते हैं, अवैद खनन किस तरीके से वहाँ पर किया जाता है, इस इसको भारत के तेलंगाना राज्य में हाल ही में सुरू किया गया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ऑप्शन D बिल्कुल सही उड़ाएगा, कि भारत के तेलंगाना राज्य में बोनालू उच्षव की हाल ही में सुरुवात करी गई है, जिसका कि आप एक फोटो गंदर में वार्सिक ऊच्षव की कैश्चिर में इसको मनाया जाता है, बेसिक्रेंस मजबूत होने चाहिए, अब यह मैं CHSL का पेपर देख रहा था, इतने आसान आसन केश्चन करभा रखे है, हम लोगे तो बहूँ अबहूट अरवानल का करस्षव पर परनोगे है, स्टे तेलंग गाना के जो सिया में उनका नम है के चंदर सेखर राओ वहां की जो कैपिटल है है हैदराबाद है और राज्यपाल का नम है इसल नर्सिम्हन तो दोस्तो आठ जुलाई 2019 का अगला कुशन क्या बनता है करेंट अगला कुशन बनेगा कुटनो एथलैटिक्स मीट में भ दिभूल सही हो जाएगा यहाँ पर आपको पूरा के बारे में डेटेल में बताते हैं सबसे पहले अब तक 21ग बारतने वहां पर हिमा दास ने महिलाओं की 200 मीटर की देश में सौन पदक जीती है, जबकि भारत के BK विसमया ने रज़त पदक जीता है, दोनों की नाम याद रखना, इसी तरीके से पुरुसों की 200 मीटर की दौर में मोहमद अनस ने सौन पदक जीता है, ठीक है, तो भारत का नाम याँ पर उन्होंने रौसन किया है, इसी तरीके से 400 मीटर में कोशन बन जाएगा, जैसे की पुरुसों की 400 मीटर की हरडल दौर में MP जाबर ने सौन पदक जीता है, जबकि जितिन पॉल ने कांस पदक जीता है, इसी तरीके से महिलाओं की 400 मीटर की जो दौर होती है, उसमें P सरीता बेन ने सौन पदक जीता है, सोनिया बैश ने रज़त पदक जीता है और R विथ्या ने कांस पदक जीता है, ये देखो, आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत सारे पॉइंट्स रता गया, लेकिन याद रखना है, इसमें बहुत सारे कोशन आपको मिल जाएंगे, खास करके आपको बस ये वाला कोशन याद रखना है, हीमा दास ने सौन पदक जीता है 200 मेटर में, इसको उच्छे से समझ कर रखना, अगला प्रस्न है, करेंट अफस 2019 का, क्रोएसिया में आयोजित, वर्ड यूथ कप में अरिंजित डे ने कौन सा पदक जीता है, तो देखो, भारत का केवल 10 साल का एक लड़का है, जिसने क्रोएसिया में वर्ड यूथ कप जो हुआ है, उसमें सिल्वर मेडल जीत लिया है, तो ऑप्शन B, यहां पर बिल्कुल सही हो जाएका, कि भारत के 10 साल के अरिंजित डे ने, क्रोएसिया में वर्ड यूथ कप में सिल्वर मेडल जीत लिया है, जिसका कि आप यहां पर फोटो जेख सकते हैं, छोटा सा बच्चा है 10 साल का, जिसने क्रोएसिया में यह सिल्वर मेडल जीता है, जो की करांटे की एक प्रत्योगिता थी, जिसमें उसको यह वोट मिला है, इसको क्रोएसिया में और्गनेस किया गया है, तो क्रोएसिया की जो राजदानी है वो है, जाग्रेब, चीक है, और क्रोईसिया की जो मुद्रा है वो है क्रोईसिया कुना, करांट अफर्स के अगले कुशन में क्या है, पियूस गोईल ने किस वर्स तक भारती रेल्वे की दुनिया की सबसे अच्छी रेल सेवा बनाने की कोशना कर दी है, तो पियूस गुएल ने अभी रिसेंट में ये अनौंस किया है कि भारती रेलवे को दुनिया की सबसे इची रेल सेवा में 2030 तक बना दिया जाएगा तो option C यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा 2030 तक इसको बना दिया जाएगा अगला कोशन देखो क्या बनता है बारत के किस राज में DTC और क्लस्टर बसो में जल्द ही hydrogen CNG चलाने की गोशना कर दी गई है तो दोस्तो आपको पता होगा बारत की राज दानी जो दिल्ली है वहाँ पर ऐसा किया गया है क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यदा पॉल्यूशन का लेवल बर चुका है जिसको देखते हुए अभी वहाँ पर hydrogen CNG चलाने की गोशना कर दी गई है तो option A यहाँ पर दारी समझ कर वीडियो को शेर जरूर करना ठीक है दोस्तों एक बार फिर से कहता हम वीडियो को शेर जरूर करना आग जो मैं आपसे question पूछने वाला हूँ वो थोड़े से difficult हो सकते है क्योंकि वो जून महिने के awards वाले question है जिनको मैं यहाँ पर पूछने वाला हूँ जैसे तो याद होगा कुछ दिन पले question कर वाइदा कि पूर्व राष्ट्रपती प्रतिवा पाटिल को किस देश ने अपने सर्वोच नागरिक समान से समानित किया है जल्दी से answer बता है इसी तरीके से प्रसन कर वाइदा अभिनेत्री सीला जे को कि J.C. Daniel अवार्ड से समानित किय प्रदान किया गया है मैं आसा करता हूँ सभी लोग question को actively participate करोगे चार में से जितने भी question आप दे पाते हैं सभी को देंगे वीडियो को like और ध्यान से ध्यान से ध्यान से इसको share करना ना भूलें